मार्केट में हरे हरे ताज़े ताज़े अंगूर तो आना शुरू हो गए हैं, लेकिन आज हम इस अंगूर से बहुत ही अच्छी मिठाई बनाने वाले हैं, जो आपको और आपके बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी और इसे खाने के बाद आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि ये टेस्टी मिठाई आपने अंगूर से बनाई है। तो चलिए देखते हैं इस टेस्टी मिठाई को हमने कैसे बनाया है। अगर वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिठाई बनाने के लिए हमें सबसे पहले इसकी चाशनी तैयार करना होगी। तो एक कढ़ाई लेंगे और इसमें हम डालेंगे वन थर्ड कप चीनी और जितनी हमने चीनी ली है हमें उसका आधा पानी लेना है। तो पानी को आप बिल्कुल ज़्यादा मत लीजिएगा, जितनी हमने चीनी ली है ना बस उससे आधा हमें पानी लेना है। और गैस की फ्लेम को अब हम हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे बराबर स्टर करते हुए पका लेंगे हम इसे। हमें इसकी चाशनी बना लेनी है। हमें इसकी एक तार की चाशनी नहीं बनानी है, हमें इसकी चिपचिपी सी चाशनी बना लेनी है। तो चाशनी में जैसे ही बॉईल आ जाता है ना तो हमें गैस की फ्लेम को स्लो करके इसे अलग कर देना है। स्लो फ्लेम पे हम इसे पकने देंगे और जब तक हमारी चाशनी पक रही है हम जब तक अंगूर को वॉश करके ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ हमने 250 ग्राम अंगूर लिए हैं और अंगूर हमने अच्छी तरह से वॉश कर कर लिए हैं। तो अब ब्लेंडिंग जार लेंगे और इसमें हम अंगूर को डाल देंगे और अंगूर डालकर हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और पानी डालकर हम इसे अच्छा सा ग्राइंड करेंगे, स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे इसका। तो यहाँ हमने अंगूर का स्मूथ सा पेस्ट बना लिया है। अब हमें इसको छान लेना है क्योंकि हमें अंगूर का सिर्फ जूस ही चाहिए, हमें इसका छिलका नहीं चाहिए। तो हम एक स्ट्रेनर की हेल्प से इसे अच्छी तरह से छान लेंगे। इससे क्या होगा, इसका छिलका अलग हो जाएगा और जूस पूरा इसका बाउल में आ जाएगा। तो अच्छे से चम्मच से चलाते हुए छान लेंगे और छान लेने के बाद यहाँ आप देख सकते हैं इसका सारा छिलका अलग हो गया है। अब हमें इसे अलग कर देना है और काफ़ी ज़्यादा इसका जूस निकल आया है। तो अब हम क्या करेंगे, इस इस जूस में हमें डाल देना है वन फोर कप कॉर्नफ्लोर और कॉर्नफ्लोर डाल के हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो कॉर्नफ्लोर को हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, यहाँ आप देख सकते हैं कॉर्नफ्लोर अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। तो अब हम अपनी चाशनी देख लेते हैं जो हमने स्लो फ्लेम पर छोड़ कर रखी है। तो यहाँ चाशनी भी हमारी रेडी हो गई है। यहाँ आप देख सकते हैं हमें चाशनी में एक तार नहीं लाना है, सिर्फ हमें चिपचिपी सी ही चाशनी चाहिए। तो अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे। यहाँ आप देख सकते हैं चाशनी बिल्कुल चिपचिपी सी ही बनी है। तो अब हम क्या करेंगे, जो हमने अंगूर का जूस छान कर रखा है ना, थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे और एक हाथ से मिक्स करते जाएंगे।
और ये प्रोसेस आप जल्दी जल्दी करिएगा, अगर आप अपना हाथ रोक लेंगे ना तो ये कॉर्नफ्लोर इसमें जम जाएगा और इसमें लम्स पड़ जाएंगे। तो आप ध्यान रखिएगा, ध्यान से ही आप इसे थोड़ा-थोड़ा डालते हुए चलाते हुए ही मिक्स करिएगा। और गैस की फ्लेम हमारी मीडियम हाई है इस वक्त, हम मीडियम हाई फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं हम बराबर चला रहे हैं और हमारे जो अंगूर का जूस है ना वो थोड़ा गाढ़ा होना शुरू हो गया है और हमें इसे बराबर चलाते रहना है जब तक ये अच्छी तरह से गाढ़ा नहीं हो जाता है। हमें जब तक इसे मिलाते ही रहना है। और जैसे ही ये गाढ़ा होने लगता है तो हम इसमें डालेंगे एक ड्रॉप ग्रीन फूड कलर की और कुछ ड्रॉप्स हम इसमें डालेंगे केवड़ा एसेंस की और आधा चम्मच हम घी डाल देंगे। इससे क्या होगा कि हमारा जो बेटर है ना ये चिपचिपा नहीं बनेगा, ये कढ़ाई को छोड़ देगा। तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी मिठाई तैयार हो गई है सेट होने के लिए। तो यहाँ मेरा कैमरा ऑफ हो गया था तो यहाँ मैं आपको बता नहीं पाई हूँ। इसमें हमने green food colour, vanilla essence डाला है और आधा चम्मच घी डाल के इसे हमने दो मिनट तक हाई फ्लेम पे पका लिया है। तो दो मिनट तक हाई फ्लेम पे पकाने के बाद बेटर आप देख सकते हैं हमारा कढ़ाई छोड़ रहा है। इसका मतलब है कि हमारी मिठाई सेट होने के लिए तैयार है। अब हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है और अब हम इसको सेट करेंगे। तो इस मिठाई को सेट करने के लिए मैंने यहाँ सिलिकॉन का मोल्ड लिया है। आप चाहें तो आपके पास जो भी मोल्ड हो या मोल्ड ना हो तो जो भी बर्तन हो उसमें आप इस मिठाई को सेट कर सकते हैं और चाहें तो ऊपर से आप इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी गार्निश कर सकते हैं। आपको जो इजी लगे आप सिंपल सा डिज़ाइन दे के इस मिठाई को बना सकते हैं। मैं यहाँ स्टार शेप की मिठाई बनाने वाली हूँ। तो हमने मोल्ड को अच्छी तरह से फिल कर दिया है। अब 10 मिनट के लिए हम इसे सेट होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं और 10 मिनट बाद हम आपको इसे निकाल कर चेक कर कर दिखाएंगे हमारी मिठाई कितनी अच्छी, कितने अच्छे डिज़ाइन की बनकर तैयार हुई है। यहाँ आप देख सकते हैं कितना अच्छा डिज़ाइन निकल आया है और इस डिज़ाइन को देखते ही आपका खाने का मन करेगा, क्योंकि ये मिठाई बहुत ही टेस्टी बनती है और देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो सारी मिठाई हम इसमें निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ कितनी अच्छी हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है और देखने में बिल्कुल भी नहीं लग रही कि हमने इसे अंगूर से बनाया है। और इसे खाकर तो कोई भी यकीन नहीं करेगा कि इतनी टेस्टी मिठाई अंगूर से बनाई है हमने। तो सारी मिठाई हमने यहाँ निकाल ली है, देखने में कितनी अच्छी दिख रही है। अगर आपके भी घर अंगूर आते हैं तो आप एक बार इस मिठाई को बनाकर ज़रूर देखिएगा, आपको ये मिठाई की रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। बहुत ही टेस्टी और इजी रेसिपी है।
हम आपको इसे अंदर से काट कर चेक कर कर दिखाएंगे कितनी अच्छी सॉफ्ट बिल्कुल जेली जैसी हमारी मिठाई बनकर तैयार हुई है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी दिखाई दे रही है और टेस्ट में तो ये बहुत ही अच्छी होती है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको मेरी Angoor ki mithai की रेसिपी कैसी लगी।